हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि अब तक हमने जो इंपॉर्टेंट था हमारे physiology, insect physiology, insect morphology वो हमने पढ़ चुके थे और उसके बाद में जो पेस्ट की कैटेगरीज थी वो भी हमने शुरू कर दी थी। देखिए, पेस्ट पढ़ने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि उसका हम मैनेजमेंट किस तरीके से करते हैं, ठीक है, क्योंकि मैनेजमेंट हमको पहले से पढ़ना पहले से पढ़ना पड़ेगा ताकि जब भी पेस्ट की अलग अलग कैटेगरीज आएंगी और उनका जब नेचर ऑफ डैमेज हम पढ़ना शुरू करेंगे हमको पता लग सके कि अब इसका डैमेज जो हो रहा है उसको कंट्रोल किस तरीके से करेंगे या मैनेज किस तरीके से करेंगे। क्योंकि देखिए स्टूडेंट्स, ये हमको जानना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आपको पहले से पता होना चाहिए कि अगर कोई इंसेक्ट है डैमेज कर रहा है तो आपको उसको मैनेज किस तरीके से करना है, ठीक है। अब देखिए, एक ट्रेंड जो मैं आपको बताता हूँ जो लगभग अभी पूरे इंडिया के सहित पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर फॉलो किया जा रहा है वो है IPM, ठीक है। IPM का देखो सिंपल सी डेफिनेशन होती है, सिंपल जो उसका वर्ड मीनिंग है वो है Integrated Pest Management, ठीक है। देखिए अब देखो Integrated Pest Management का मतलब क्या होता है कि कोई भी इंसेक्ट पेस्ट जो है या कोई भी पेस्ट जो है, ठीक है, उसके डैमेज को मैनेज करने के लिए, उसके डैमेज को कंट्रोल करने के लिए, उस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए क्या किया जाता है, जो भी कंट्रोल मेजर हैं, जो भी अवेलेबल सोर्सेज हैं हमारे पास में उस इंसेक्ट को या उस पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए, उन सभी का जो एक प्रॉपर यूज़ होता है वो क्या कहलाता है, Integrated Pest Management कहलाता है, ठीक है। तो आइए आज की हमारी जो क्लास है वो है Integrated Pest Management पर बेस्ड है, ठीक है, जिसके बारे में हम पूरी डिटेल से इसको देखेंगे। देखो IPM जो टर्म है, सबसे पहले यहाँ पे IPM से हमारे पास में कई सारे क्वेश्चन जो होते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं और अभी जो लेटेस्ट ट्रेंड जो चल रहा है स्टूडेंट्स, यहाँ पे IPM के अंदर काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं। तो देखो सबसे पहली चीज़ होती है कि IPM होता क्या है, तो Integrated Pest Management. देखो इंटीग्रेटेड का मतलब क्या है, जो भी हमारे पास में अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनका क्या करना, पेस्ट को कंट्रोल करने के या पेस्ट को मैनेज करने के लिए उन सभी का एक तरह से यूज़ में लेना क्या कहलाता है भाई, IPM कहलाता है, ठीक है। अब देखो IPM को स्टार्ट करने से पहले हम क्या इसकी थोड़ी सी टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं और हिस्ट्री देख लेते हैं। वो इसलिए है क्योंकि हमारे पास कई तरह के एग्जाम्पल जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं कि सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछते हैं वो ये पूछते हैं कि इंसेक्ट कंट्रोल टर्म किसने कोइन की थी, देन उसके बाद में IPM किसने कोइन किया था, जो Integrated Pest Management है वो टर्म किसने दी थी, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे वो हमारे क्या होंगे, देखो सबसे पहले है माइकल बेशर एंड बेकन ने दिया था 1952 के अंदर इंटीग्रेटेड कंट्रोल। देखो भाई ये एक एक जो टर्मिनोलॉजी है, ये एक एक टर्म जो है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो डायरेक्ट या तो इंटीग्रेटेड कंट्रोल पूछेंगे या फिर वो पूछेंगे पेस्ट कंट्रोल या पूछेंगे Integrated Pest Management, ठीक है। तो देखो सबसे पहली जो हमारे पास में हिस्ट्री का पॉइंट है वो है माइकल बेशर एंड बेकॉन ने क्या किया था उन्नीस सौ बावन के अंदर सबसे पहले टर्म कोइन की थी जिसको हमने क्या बोला है, इंटीग्रेटेड कंट्रोल। देखो यहाँ पर एक चीज़ है, यहाँ पर अभी पेस्ट उन्होंने मेंशन नहीं किया है, ठीक है, पेस्ट अभी तक मेंशन नहीं किया है। अब देखिए फिर जैसे जैसे इस पर रिसर्च बढ़ी। 1959 के अंदर इंटीग्रेटेड पेस्ट कंट्रोल को डिफाइन किया गया as a applied pest control which combine and integrate biological and chemical control. देखो भाई इसका मतलब क्या होता है, ये जो इंटीग्रेटेड कंट्रोल था ना, इसी की ही फिर आगे क्या दी गई थी, डेफिनेशन दी गई थी। इस डेफिनेशन के अंदर ये बताया गया था कि जो वर्ड है इंटीग्रेटेड, ठीक है, इंटीग्रेटेड का एक्चुअल मीनिंग क्या है कि क्या कर सकते हैं हम इसके अंदर, जो बायोलॉजिकल कंट्रोल है और केमिकल कंट्रोल, इन दोनों का साथ में अगर यूज़ करेंगे तो वो क्या कहलाएगा, इंटीग्रेटेड कंट्रोल कहलाएगा। लेकिन देखिए अभी भी क्या है इसके अंदर थोड़ा सा मिसिंग है, अभी भी क्या है कुछ पॉइंट्स जो हैं इस डेफिनेशन के अंदर मिसिंग है। तो आप देखिए किस तरीके से जो IPM की हिस्ट्री है वो चलती हुई आ रही है। Integrated pest sorry integrated control word सबसे पहले कॉइन किया गया था, देन उसके बाद में ये बताया गया कि इंटीग्रेटेड कंट्रोल के अंदर किस किस तरीके के कंट्रोल मेजर को uh, उसके अंदर रखा जाएगा। देन ये जो नेक्स्ट पॉइंट जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा बार पूछा जाता है कि गियर एंड क्लार्क, देखो दो साइंटिस्ट थे, Gear and Clark 1966 coin the term pest management. अब यहाँ पर जो बात आई है हमारे पास में वो है पेस्ट मैनेजमेंट। पहली बार यहाँ पर शब्द कौन सा यूज हुआ है भाई, पेस्ट। देखो इतनी देर तक क्या चल रहा था, ओनली इंटीग्रेटेड कंट्रोल के बारे में बताया जा रहा था, लेकिन सबसे पहले 1966 में किसने बताया, गियर, ठीक है, गियर। और यही आपके जो है एग्जाम के अंदर बहुत बार पूछा जाता है, ये टर्म जो है गियर आपके एग्जाम के अंदर पूछी जाती है कि या तो डायरेक्ट इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, the term pest management is coined by, या फिर which term is coined by by Gear, ठीक है। तो पेस्ट मैनेजमेंट जो है सबसे पहले किसने दिया था, 1966 में दिया था गियर एंड क्लार्क ने। दो साइंटिस्ट हैं, लेकिन आपको यहाँ पर जो है गियर आपको जरूर देखने के लिए मिलेगा एग्जाम के अंदर। देन उसके बाद में देखो council on environmental quality CEQ ने 1972 के अंदर क्या दी थी term, integrated pest management. IPM की जो सबसे पहले टर्म थी वो सबसे पहले किसने दी थी भाई, काउंसिल ऑफ एनवायरमेंटल क्वालिटी। भाई ये कोई काउंसलिंग काउंसिल है या फिर हम बोले कि कोई एजेंसी है जिसके अंदर क्या हुआ, किस पर काम करती है, जो एनवायरनमेंट है एनवायरमेंटल फैक्टर्स पे काम करती है, उसके अंदर होने वाले चेंजेस के ऊपर क्या करती है, रिसर्च का जो पूरा प्रोग्राम होता है वो कौन हैंडल करता है, काउंसिल ऑन एनवायरमेंटल क्वालिटी, जिसने क्या किया 1972 के अंदर एक टर्म पब्लिश किया, टर्म दी जिसको हमने क्या बोला है, integrated pest management, ठीक है। देखिए उसके बाद में फिर 1989 के अंदर IPM task force was established and in 1919। देखो इसके बाद में क्या हुआ, IPM की जो टास्क फोर्स है उसको एस्टेब्लिश किया गया। IPM working group Was constituted and strength implement of IPM international level. देखो हुआ क्या कि फिर जिस तरीके से जो IPM है इसके जो बेनिफिट्स नज़र आने लगे उसके हिसाब से क्या किया गया, फिर IPM जो है उसको हैंडल करने के लिए डिफरेंट ग्रुप्स बनाए गए ताकि क्या किया जा सके, IPM को पूरे इंटरनेशनल लेवल तक क्या किया जा सके, उसको स्थापित किया जा सके या उसका इम्प्लीमेंटेशन किया जा सके। तो ये कुछ पॉइंट थे हमारे IPM के अंदर हिस्ट्री से रिलेटेड। देन इसके बाद में देखिए हम बात करते हैं कि IPM की जो मेन डेफिनेशन है जो किसने दी थी भाई, लुकमान एंड मेटकाल्फ। देखो IPM की एक बुक जो है, एक बुक भी चलती है लुकमान एंड मेटकाल्फ की, जिसके अंदर क्या है IPM को बहुत अच्छे से डिफाइन किया हुआ है। तो देखो ये जो साइंटिस्ट है लुकमान एंड मेटकाल्फ ने क्या डेफिनेशन दी थी, देखो IPM is define as intelligent selection and use of pest control tactics that will ensure favourable economical, ecological और सोशियोलॉजिकल कॉन्सिक्वेंसेस। देखिए भाई इसका मतलब क्या होता है कि IPM का जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि जो फार्मर है, फार्मर की इनकम को क्या करना, इंक्रीज करना। ठीक है, फार्मर की इनकम को इंक्रीज किस तरीके से करना, ताकि जो उसकी क्रॉप है, क्रॉप का क्या है, यील्ड ज़्यादा से ज़्यादा है और उस क्रॉप को प्रोड्यूस करने के अंदर जो भी उसका जो एक्सपेंसेस होते हैं, जो उसके जो खर्चे होते हैं वो क्या लगे, कम से कम लगे। ठीक है, तो उससे क्या होगा कि उसको इकोनॉमिकल हेल्प भी मिलेगी। दूसरी चीज़ जो IPM की टैक्टिक्स हैं वो एनवायरमेंटल के लिए सेफ होती है, इसलिए क्या है IPM इकोलॉजिकली सेफ भी है। ठीक है, और तीसरी जो बात है वो क्या है, सोशियोलॉजिकल है। मीन्स IPM के जो प्रैक्टिसेस है वो कोई भी फॉलो कर सकता है या जो कोई भी फार्मर है उसको इजीली फॉलो कर सकता है। इसलिए उन्होंने कहा कि IPM की जो टैक्टिक्स है वो इकोनॉमिकली होनी चाहिए, इकोलॉजिकली होनी चाहिए और सोशियोलॉजिकली होनी चाहिए। ठीक है, अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि IPM के कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं। ठीक है, जब भी ये बात पूछी जाती है कि IPM के पार्ट कौन-कौन से हैं या IPM के कंपोनेंट कौन-कौन से हैं, तो उसके अंदर कई बार क्या होता है कन्फ्यूजन हो सकता है। लेकिन देखो इस इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट्स है IPM के या integrated pest management के, तो वो है पहला जो है cultural method of pest management. देखो ये सारे के सारे जो तरीके हैं इनका एक कंबाइंड जो यूज़ होता है वो क्या कहलाता है एक्चुअल में, वही IPM कहलाता है। तो अब ये कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं उनको हम क्या करेंगे, एक-एक को अच्छे से डिस्कस करेंगे। जिसके अंदर फर्स्ट है हमारा कल्चरल मेथड या पेस्ट मैनेजमेंट। कल्चरल मेथड के, कल्चरल मेथड की हेल्प से क्या करना, पेस्ट को मैनेज करना। देखिए एक चीज़ मैंने आपको शुरुआत में बता दी थी कि जो पेस्ट है हम उसका कभी भी कंट्रोल नहीं कर सकते। ठीक है, हम हमेशा क्या करते हैं उसका मैनेजमेंट करते हैं, क्योंकि इंसेक्ट को कभी भी क्या नहीं किया जा सकता, फील्ड से ख़त्म नहीं किया जा सकता है, उसको सिर्फ क्या किया जा सकता है, मैनेज किया जा सकता है, या उसकी जो ईटीएल लेवल है उससे कम रखा जा सकता है उसे, लेकिन ख़त्म कभी भी नहीं किया जा सकता। इसलिए पेस्ट के लिए हम हमेशा क-, अ, कौन सी टर्म यूज़ लेते हैं, मैनेजमेंट की ही लेते हैं, कंट्रोल कभी नहीं कर सकते हम पेस्ट को, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। देन उसके बाद में दूसरी चीज़ है फिजिकल कंट्रोल। देखिए इस फिजिकल कंट्रोल में क्या होता है कि कुछ फिजिकल टैक्टिक्स होती हैं जिनकी हेल्प से क्या करते हैं हम पेस्ट को मैनेज कर सकते हैं। ठीक इसी तरीके से मैकेनिकल मेथड, फिर आते हैं बायोलॉजिकल मेथड या बायोलॉजिकल कंट्रोल, देन उसके बाद में आता है केमिकल कंट्रोल। देखिए स्टूडेंट्स, इन सभी कंपोनेंट्स के अंदर एक कॉमन चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर केमिकल कंट्रोल को सबसे लास्ट में रखा गया है, ठीक है। केमिकल कंट्रोल को क्या रखा गया है, सबसे लास्ट में रखा गया है, और उससे पहले जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, ठीक है, या हम बात करें कल्चरल है, फिजिकल, मैकेनिकल, बायोलॉजिकल, ठीक है, अगर इन चारों की हेल्प से अगर क्या नहीं होता, पेस्ट कंट्रोल नहीं हो पाता, तो ही क्या किया जाता है, केमिकल कंट्रोल की तरफ बढ़ा जाता है। अदरवाइज केमिकल कंट्रोल का ऑप्शन जो होता है IPM के केस में सबसे लास्ट में रखा जाता है। क्यों रखा जाता है, इसके पीछे एक बड़ा रीज़न यह है क्योंकि जो केमिकल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, एक्सपेंसिव होते हैं, हर कोई फार्मर इनको अफोर्ड नहीं कर पाता। दूसरी चीज़, इनके लिए प्रॉपर यूज़ के लिए, अ, जो फार्मर को, अ, क्या होना चाहिए, साक्षर होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए किस तरीके से कौन सा केमिकल कहाँ यूज़ करना है। तो इससे क्या होता है कि फार्मर की जो इनकम है वो उसके प्रोडक्शन के मुकाबले कम हो जाती है, ठीक है, क्योंकि इनके डायरेक्ट यूज़ करने से, अ, जो इकोलॉजिकल, जो, अ, इको, इकोलॉजिकल सिस्टम को भी नुकसान होता है, साथ में क्या होता है उसको इकोनॉमिकल लॉसेस भी हो जाते हैं, ठीक है। तो IPM जो है क्या करने, अ, IPM का जो मेन मकसद क्या है, वो फार्मर की इनकम को डबल करना और दूसरा क्या है उसके एक्सपेंसेस को कम करना, ठीक है। देन इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, फर्स्ट जो है, फर्स्ट कंपोनेंट को अभी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि cultural method of pest management. देखो कल्चरल मेथड का मतलब क्या है कि ऐसे तरीके या इस तरीके की गतिविधियां जिनकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी पेस्ट को क्या कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। ये कैसे होती है, रेगुलर कुछ मेथड होते हैं जो हम काफ़ी लंबे टाइम से या हम पुराने टाइम से जो हमारे फील्ड के अंदर यूज़ कर रहे हैं उन्हीं को यूज़ करके क्या किया जा सकता है, पेस्ट की पॉपुलेशन को मैनेज किया जा सकता है। जैसे कि इसके अंदर फर्स्ट है हमारा टीलेज और प्रॉपर प्रीपेटरी कल्टीवेशन। देखो क्या किया जाता है सर, टीलेज जो होता है, ठीक है, टीलेज का मतलब क्या होता है कि टीलेज जो होता है उसको टीलेज करना और प्रॉपर फील्ड की क्या करना, प्रिपरेशन करना, कब, कल्टीवेशन से पहले या हार्वेस्टिंग के बाद में, ठीक है स्टूडेंट्स। होता क्या है कि जब भी हमारी क्रॉप्स जो होती हैं हार्वेस्टिंग पर जब पहुंच जाती है, हार्वेस्टिंग पर पहुंचने के बाद में जब उसको हार्वेस्ट किया जाता है, देन उसके बाद में उस क्रॉप के जितने भी स्टेबल्स हैं या जो एक्सक्रीटा मटेरियल है उसको क्या किया जाता है, फील्ड से साफ किया जाता है ताकि क्या ना हो वहाँ पर किसी भी इंसेक्ट की प्यूपेशन स्टेज या कोई भी स्टेज क्या ना कर सके, सर्वाइव नहीं कर सके। ठीक है, इसलिए क्या होता है कि टीलेज जो है वो एक इम्पोर्टेंट ऑपरेशन है। ठीक है, इसके अंदर देखो एक इम्पोर्टेंट चीज़ जो आती है वो आती है डीप समर प्लाउइंग। देखो डीप समर प्लाउइंग, देखो डीप समर प्लाउइंग जो होती है वो एक इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस है। वो कब की जाती है? जनरली जो अप्रैल से मई, ठीक है, अप्रैल से मई का महीना जो होता है, जब क्या होता है कि समर होता है, समर सीजन जो होता है, ठीक है, समर सीजन जो होता है, समर सीजन के अंदर क्या की जाती है, डीप समर प्लाउइंग की जाती है। और डीप समर प्लाउइंग क्यों की जाती है? To destroy different insect stages like pupa. देखो हमसे कोई पूछा डीप समर प्लाविंग करनी है, डीप समर प्लाविंग आखिर करते क्यों हैं और कब करते हैं, क्योंकि बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है कि डीप समर प्लाविंग करने का जो सही टाइम होता है वो कौन सा होता है। तो अप्रैल से मई का महीना जो होता है, क्योंकि उस समय क्या होता है कि भारत के अंदर क्या होता है, ये गर्मियों का सीजन होता है। ठीक है, गर्मियों का सीजन होगा तो अप्रैल से मई के बीच में क्या होगा, डीप समर प्लाविंग करने से क्या होगा, जो खेत के अंदर पिछली क्रॉप के स्टबल्स के अंदर क्या पड़ा था, प्यूपा जो पड़ा हुआ था या कोई भी इंसेक्ट की दूसरी स्टेज पड़ी हुई थी, वो क्या हो जाती है, डायरेक्ट सन के एक्सपोजर में आने से क्या हो जाती है, वो डेस्ट्रॉयड हो जाती है। उसको डायरेक्ट क्या किया जा सकता है, किल किया जा सकता है। ठीक है, देन इसके बाद में है नेक्स्ट है ग्रोइंग रेजिस्टेंट वेराइटीज़। भाई देखो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है हमसे कि रेजिस्टेंट वेराइटीज़ को उगाना वो किस तरीके के कंट्रोल मेजर के अंदर आता है। ठीक है, रेजिस्टेंट वेराइटीज़ को उगाना वो किस तरीके के कंट्रोल मेजर में आता है, तो आता है भाई आपके कल्चरल मेथड के अंदर आता है। ठीक है, देन उसके बाद में है सीड रेट। देखो सीड रेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो किस लिए करता है, क्योंकि आपसे बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है कि सीड रेट जो है, सीड रेट से रिलेटेड एक मैं छोटा सा आपको एग्जांपल बताता हूँ। ये है सोरगम शूट फ्लाई। ठीक है, सोरगम शूट फ्लाई के केस में क्या होता है, देखिए जो जनरल सीड रेट होती है सोरगम की वो लेते हैं 10 से 12 किलो, लेकिन सोरगम शूट फ्लाई के अटैक से बचने के लिए क्या किया जाता है, सीड रेट को हाई रखा जाता है। सीड रेट कितनी हाई रखी जाती है, लगभग 15 से 16 किलो पर हेक्टेयर के हिसाब से काम में ली जाती है। तो देखो सीड रेट का मैनिपुलेशन भी क्या है, एक तरीके के कल्चरल मेथड का ही पार्ट है। ठीक है, देन उसके बाद में है प्लांटिंग टाइम।
देखो प्लांटिंग टाइम जो है ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो इसलिए प्ले करता है क्योंकि अगर हमने क्या कर दी है, लेट सोविंग अगर की है किसी भी क्रॉप की, अगर हम लेट सोविंग करते हैं तो उससे क्या होता है, उसमें इंसेक्ट का अटैक ज़्यादा दिखाई देता है। ठीक है, वो इंसेक्ट का अटैक ज़्यादा दिखाई क्यों देगा, क्योंकि उस समय तक क्या हो चुका होता है, जो इंसेक्ट की पॉपुलेशन होती है फील्ड के अंदर वो बढ़ चुकी होती है। ठीक है, जिससे क्या है कि लेट सोविंग की गई क्रॉप पे क्या होता है, उसका जो अटैक आता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। इसलिए हमको क्या है, जो प्लांटिंग टाइम है वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है और काफ़ी मैंने उसको हमको हमको क्या करना पड़ता है, उसको मैनेज करना पड़ता है। या तो अर्ली सोविंग करनी चाहिए, कुछ क्रॉप्स में क्या होती है अर्ली सोविंग करनी चाहिए और कुछ में क्या होता है लेट सोविंग करनी चाहिए। ठीक है, देन उसके बाद में है प्लांटिंग स्पेसिंग या प्लांट स्पेसिंग। देखिए भाई, प्लांट स्पेसिंग भी एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। वो इसलिए है क्योंकि अगर हम प्लांट्स को बहुत ज़्यादा पास पास में लगाएंगे उससे भी इंसेक्ट की पॉपुलेशन क्या होगी, ज़्यादा बढ़ेगी। ठीक है, और प्लांट को ज़्यादा दूर दूर लगाएंगे तो उससे भी क्या हो सकती है, इंसेक्ट की पॉपुलेशन प्लांट के अंदर बढ़ सकती है। वो कैसे, देखिए एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, ब्राउन प्लांट होपर। ठीक है, ब्राउन प्लांट होपर के अंदर होता क्या है कि अगर प्लांट ज़्यादा पास पास में है तो उनका अटैक क्या देखा जाता है, ज़रूरत से ज़्यादा अटैक उनका आता है। ठीक इसी तरीके से हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा जो है वो भी क्लोज स्पेसिंग प्लांटिंग के अंदर उसका अटैक क्या देखा गया है, ज़्यादा देखा गया है। ठीक है, अब नेक्स्ट है फर्टिलिटी मैनेजमेंट। देखिए फर्टिलिटी मैनेजमेंट यहाँ पर किसके लिए यूज़ लिया गया है, तो भाई फर्टिलिटी मैनेजमेंट है आपका सोइल के लिए। देखो अगर सोइल की फर्टिलिटी अच्छी होगी तो उससे क्या होगा, प्लांट को प्रॉपर ग्रोथ मिल पाएगी। ठीक है, और प्लांट क्या कर सकता है, जो इंसेक्ट के अटैक हैं, प्लांट क्या कर सकता है, इंसेक्ट के अटैक से भी सर्वाइव कर सकता है। सर ये ओके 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 ठीक है। देन इसके बाद में है वाटर मैनेजमेंट। देखो वाटर मैनेजमेंट क्या होता है कि जब हमारा फील्ड होता है, फील्ड के अंदर प्रॉपर क्या होना चाहिए, वाटर का वाटर का सर्कुलेशन होना चाहिए, मतलब ज़्यादा लंबे टाइम तक वाटर हमारे फील्ड के अंदर स्टैंडिंग स्टेज के अंदर नहीं होना चाहिए। हम बात करें कि इसकी राइस के केस में अगर हम बात करें तो अगर ज़्यादा लंबे टाइम तक वाटर रुका हुआ है तो उससे क्या होता है, बीपीएच का जो अटैक है वो बढ़ जाता है। ठीक है, देन है सैनिटेशन। भाई देखो सैनिटेशन भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो इसलिए है क्योंकि हमारे हार्वेस्टिंग के बाद में जो फील्ड होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। उसमें किसी भी तरह के लास्ट वाली क्रॉप के क्या नहीं क्या नहीं होने चाहिए, स्टेबल्स नहीं होने चाहिए। स्टेबल्स अगर रहेंगे तो फिर क्या होगा भाई, देखो स्टेबल्स अगर रहेंगे तो फिर क्या होगा, वहाँ पर इंसेक्ट का अटैक जो है नेक्स्ट सीजन में आने के पूरे पूरे चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, देन उसके बाद में है ट्रैप क्रॉपिंग। देखो ट्रैप क्रॉपिंग क्या होता है, देखो ट्रैप क्रॉपिंग ये होता है कि ऐसी क्रॉप्स लगाना जिसकी हेल्प से क्या हो, देखो ट्रैप क्रॉपिंग क्या होता है, कुछ ऐसी क्रॉप्स ग्रो करना जिसकी वजह से क्या हो कि हमारी जो मेन क्रॉप है वहाँ से इंसेक्ट डाइवर्ट होकर के कहाँ चला जाए, दूसरी अल्टरनेट जो हमने ट्रैप क्रॉप लगाई है वहाँ पर जा कर के वो क्या करे, ग्रो करे, या वहाँ पर जाकर क्या हो उसका अटैक हो, या उससे क्या हो हमारी मेन क्रॉप जो है वो क्या हो बची रह सके, ठीक है। देन उसके बाद में है इंटरक्रॉपिंग। देखो इंटरक्रॉपिंग क्यों की जाती है? इंटरक्रॉपिंग इसलिए की जाती है ताकि क्या हो कि जो भी इंसेक्ट पेस्ट है या पेस्ट की पॉपुलेशन है उसको कंट्रोल करने के लिए जो भी नेचुरल एनिमीज़ हैं वो क्या कर सके, उसके साथ में जो होस्ट के साथ में जो इंटरक्रॉप ग्रो की गई है उसके ऊपर क्या कर सके, सर्वाइव कर सके। देखिए इंटरक्रॉपिंग के अंदर जनरली जो क्रॉप्स काम में ली जाती है वो कौन कौन सी लेते हैं भाई, जैसे कि एक तो हो गया काउपी हो गया, ठीक है, और एक हो गया मूंग बीन, ठीक है। देखो काउपी और देखो काउपी और मूंग बीन जो है इनको क्या किया जाता है एज ए ट्रैप क्रॉप या इंटरक्रॉपिंग काम में ली जाती है, क्योंकि इनके अंदर क्या होता है जो भी नेचुरल एनिमीज है, ठीक है, इनके अंदर क्या होता है जो भी नेचुरल एनिमीज हैं वो क्या करते हैं इजीली सर्वाइव कर सकते हैं। और क्या और इससे इसके हेल्प से क्या होगा जो भी पेस्ट है पेस्ट की पॉपुलेशन को क्या कर देंगे ये नेचुरली कंट्रोल कर देते हैं। देन इसके बाद में क्या है change in the system of cultivation, जो कल्टीवेशन का सिस्टम है उसमें भी चेंजेस करके क्या किया जा सकता है इंसेक्ट पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सकता है। देन है क्रॉप रोटेशन। देखो क्या होता है क्रॉप रोटेशन एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो इसलिए है क्योंकि कुछ कुछ इंसेक्ट पेस्ट ऐसे होते हैं जो कंटिन्यूसली अगर हम उस क्रॉप को ग्रो करें तो उनका अटैक हर साल क्या होता है बढ़ता रहता है, या उनकी पॉपुलेशन हर साल क्या हो इंक्रीज होती रहती है। तो इस कंडीशन में क्या है उस होस्ट क्रॉप को रोक करके उसकी जगह किसी अल्टरनेट क्रॉप को लगाया जाए जिससे क्या हो सके उस इंसेक्ट का लाइफ साइकिल क्या हो सके ब्रेक हो सके, ठीक है। क्रॉप रोटेशन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो होता है भाई निमेटोड्स के केस में, ठीक है। निमेटोड्स के केस में हम बात करें, निमेटोड्स के केस में सबसे ज़्यादा हमको फ़ायदा मिलता है किससे, क्रॉप रोटेशन से, क्योंकि अधिकतर जो निमेटोड होते हैं वो कहाँ होते हैं भाई ज़मीन के अंदर होते हैं, और उनको आ, उनका लाइफ साइकिल ब्रेक करने के लिए क्या किया जाता है दूसरे होस्ट की या दूसरी क्रॉप की क्रॉप से उसका क्या किया जाता है रोटेशन किया जाता है, ताकि वो क्या नहीं कर सके नेक्स्ट टाइम उस क्रॉप पे सर्वाइव करने के लिए उनके पास क्या ना हो होस्ट अवेलेबल ना हो, ठीक है। देन इसके बाद में है हार्वेस्टिंग प्रैक्टिसेस। भाई देखो हमने शुरू से लेकर के लास्ट तक ये सारी की सारी जो प्रैक्टिस है वो फॉलो कर रहे हैं, और उसके अंदर सबसे लास्ट में इंपॉर्टेंट वो जो प्रैक्टिस आती है वो है हार्वेस्टिंग स्टेज। देखो हार्वेस्टिंग स्टेज पर भी क्या होता है कि अगर हम उसको प्रॉपर तरीके से हार्वेस्ट नहीं करेंगे तो भी क्या हो सकता है हमारे प्रोडक्शन के अंदर काफ़ी लॉसेस देखने के लिए मिल सकते हैं। जैसे कि हम बात करें अगर हमारी क्रॉप को हमने अर्ली मैच्योरिटी पर हार्वेस्ट कर लिया जब क्या है उसके अंदर मॉइस्चर लेवल ज़्यादा है, ठीक है, तो देखो मॉइस्चर लेवल अगर ज़्यादा होगा तब भी क्या होगा हमारी जो प्रोडक्शन होगा उसके अंदर क्या आ सकते हैं, उसके अंदर आपके देखो एक तो फंगस का अटैक आ सकता है, ठीक है। अगर क्रॉप के अंदर मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है तो 100 परसेंट उसके अंदर फंगस का अटैक आएगा। देन उसके बाद में है फिर जो फील्ड के अंदर इंसेक्ट पेस्ट होते हैं वो भी उसमें क्या कर सकते हैं, हाई मॉइस्चर पे इजीली सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या होना चाहिए, जो हार्वेस्टिंग प्रैक्टिस है वहाँ पर एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है, जो भी हमारे प्रोडक्शन है उसका एक पर्टिकुलर क्या होना चाहिए, मॉइस्चर लेवल होना चाहिए। उससे कम मॉइस्चर लेवल पर ही क्या करना चाहिए, हमको क्रॉप को हमेशा हार्वेस्ट करनी चाहिए, ठीक है। लगभग जो हार्वेस्टिंग के लिए मॉइस्चर मॉइस्चर लेवल होता है वो आठ से दस परसेंट, ठीक है। यानी कि हम बात करें लेस देन दस परसेंट अगर मॉइस्चर लेवल होगा तो ही क्या करना चाहिए, हमको क्रॉप को हार्वेस्ट करना चाहिए। और ज़्यादा लंबे टाइम तक हमको क्या नहीं रखनी चाहिए क्रॉप को फील्ड में। अगर हार्वेस्टिंग स्टेज पर आ जाए तो हार्वेस्टिंग स्टेज पर आने के बाद में ज़्यादा लंबे टाइम तक क्रॉप को क्या नहीं रखना चाहिए, फील्ड में नहीं रखना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ प्रैक्टिसेस है जिनका हमको क्या करना है, फॉलो करना है और ध्यान में रखना है। और ये सभी की सभी प्रैक्टिसेस जो है वो किस में आती है भाई, कल्चरल कंट्रोल के अंडर में आती हैं। आई बात समझ में? तो ये सारी की सारी प्रैक्टिसेस जो है यहाँ से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि फर्टिलिटी मैनेजमेंट हो गया या sanitation is the part of which type of method of management, ठीक है। तो यहाँ से आपको डायरेक्ट किसी भी स्टेप को यहाँ पर देख करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फिर आपको ये इस स्टेप का नाम देख करके पूछा जा सकता है कि किस तरीके के कंट्रोल मेजर के अंदर इंक्लूड होते हैं, ठीक है। देन इसके बाद में देखिए फिर आता है आपका नेक्स्ट है फिजिकल कंट्रोल। देखो फिजिकल कंट्रोल भी क्या है, एक तरीके का जो कंट्रोल मेजर है उनके ही, उसका ही एक कंपोनेंट है, उसी का ही एक पार्ट है। अब फिजिकल कंट्रोल में हम क्या क्या करते हैं, देखिए सबसे पहले तो हम देखेंगे उसका डेफिनेशन देखेंगे। तो देखो मॉडिफिकेशन ऑफ फिजिकल फैक्टर्स, सबसे पहले तो हम देखेंगे फिजिकल फैक्टर्स होते क्या क्या हैं। देखो फिजिकल फैक्टर्स के अंदर क्या क्या आते हैं, कुछ ऐसे एनवायरमेंटल फैक्टर या किसी हम बात करें किसी इंसेक्ट का अगर हम एनवायरनमेंट चेंज कर देते हैं, ठीक है, किसी भी इंसेक्ट का अगर हम एनवायरनमेंट चेंज कर देते हैं तो वो सारे के सारे चेंजेस किस में इंक्लूड किए जाएंगे भाई, वो किए जाएंगे आपके फिजिकल कंट्रोल के अंदर। और वो सारे के सारे फैक्टर्स क्या कहलाते हैं, फिजिकल फैक्टर्स कहलाते हैं। देखो modification of physical factors in the environment to minimise और prevent pest problem is called physical control. देखो होता क्या है कि अगर किसी भी इंसेक्ट का क्या कर दिया जाए, एनवायरनमेंट के अंदर उसका चेंजेस कर दिए जाए, जैसे कि अगर कोई इंसेक्ट पेस्ट है, ठीक है, वो जिस जगह पर रह रहा है और वहाँ का हम क्या कर दें, टेम्परेचर या तो बढ़ा दें, ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा अगर हम टेम्परेचर बढ़ा देते हैं या ज़रूरत से ज़्यादा हम टेम्परेचर कम कर दें तो उससे भी क्या होगा, इंसेक्ट को क्या हो जाएगा, सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो ये भी क्या है, एक तरीके का फिजिकल फैक्टर है। या हम बात करें किसी भी इंसेक्ट की जो ह्यूमिडिटी लेवल होता है उस ह्यूमिडिटी लेवल से अगर ज़्यादा ह्यूमिडिटी कर दी जाए या उससे कम ह्यूमिडिटी कर दी जाए तो उसकी उसकी जो लाइफ साइकिल होगा उस पर एडवर्स इफेक्ट आएगा। या फिर हम क्या कर दें, किसी भी इंसेक्ट को सर्वाइव करने के लिए जो भी ऑक्सीजन लेवल है या उस ऑक्सीजन लेवल से अगर हम उस ऑक्सीजन को कम कर देंगे तो वो भी किसमें इंक्लूड हो जाएगा, फिजिकल मेथड के अंदर ही इंक्लूड हो जाएगा। तो ये सारे के सारे फैक्टर्स क्या कहलाते हैं भाई, फिजिकल फैक्टर्स कहलाते हैं। और इनके अंदर अगर चेंजेस कर दिए जाएं तो उससे क्या होगा, इंसेक्ट का जो लाइफ साइकिल है वो क्या हो सकता है, डिस्टर्ब हो सकता है। तो इंसेक्ट की लाइफ साइकिल को कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स को चेंज करके क्या किया जा सकता है, उसको डिस्टर्ब किया जा सकता है, जिससे क्या की जा सकती है, इंसेक्ट की पॉपुलेशन को प्रिवेंट किया जा सकता है ताकि वो क्या ना हो, उसका अटैक ज़्यादा ना पहुंचे। ठीक है, देखिए इसके अंदर सबसे पहले देखो हम क्या क्या कर सकते हैं, कौन कौन से फैक्टर जो आते हैं इंसेक्ट के फिजिकल कंट्रोल के अंदर, वो आते हैं सबसे पहले मैनिपुलेशन ऑफ टेम्परेचर। भाई जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी हो गया, मॉइस्चर हो गया, ठीक है, विंड वेलोसिटी हो गई या लाइट हो गई, ये सारे के सारे फैक्टर्स क्या कहलाते हैं, फिजिकल फैक्टर्स कहलाते हैं। और इन फिजिकल फैक्टर्स को अगर आप क्या कर दो, चेंज कर दो, तो उससे क्या हो जाता है, इंसेक्ट का लाइफ साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है। और जाहिर सी बात है इंसेक्ट का लाइफ साइकिल अगर डिस्टर्ब हो गया तो वो क्या हो जाएगा, या तो उसकी पॉपुलेशन आगे आएगी नहीं या फिर क्या हो जाएगा, वो मर जाएगा। ठीक है, तो देखो हम क्या क्या कर सकते हैं कि मैनिपुलेशन ऑफ टेम्परेचर, ये टेम्परेचर जो होता है, टेम्परेचर के अंदर हमने क्या कर दिया, मैनिपुलेशन कर दिया, या तो क्या कर दें उसको बहुत ज़्यादा कम ही कर दें या कर दें उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो दोनों ही कंडीशन में क्या होता है कि इंसेक्ट का जो सर्वाइवल रेट होता है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अब देखो दूसरा है insect activity and metabolism rate are influenced by temperature. देखो मैंने आपसे आपको क्या बताया है कि इंसेक्ट की जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती है वो टेम्परेचर की हेल्प से क्या की जा सकती है, उसको डिस्टर्ब किया जा सकता है। वो डिस्टर्ब किस तरीके से किया जा सकता है, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि अगर ज़रूरत से ज़्यादा टेम्परेचर कम हो जाएगा तो इंसेक्ट की मेटाबॉलिक जो मेटाबॉलिक रेट्स जो होती हैं या उसकी बॉडी के अंदर होने वाली डिफरेंट, अ, रिएक्शंस जो होती है उनका लेवल भी क्या हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, जिसकी वजह से क्या नहीं हो पाता, इंसेक्ट का लाइफ साइकिल टाइम पर कंप्लीट नहीं हो पाता। ठीक है, तो इससे भी उनको नुकसान है। या फिर हम क्या करते हैं, टेम्परेचर को ज़्यादा बढ़ा देते हैं, तब क्या हो जाता है, इंसेक्ट की बॉडी के अंदर जितने भी एंजाइम जो होते हैं, ठीक है, उन एंजाइम का क्या होने लग जाता है, ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो जाता है। और एंजाइम का अगर ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो जाएगा तो वो जितने भी टिश्यूज़ हैं उन टिश्यूज़ के अंदर भी क्या होना स्टार्ट हो जाता है, जो बॉन्ड है या जो अमीनो एसिड है वो भी क्या होना स्टार्ट हो जाते हैं, टूटना शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से क्या होता है कि टेम्परेचर के मैनिपुलेशन से क्या होता है कि इंसेक्ट के मेटाबॉलिक जो रेट्स होती हैं वो क्या हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है। और क्या किया जा सकता है, उनको इसकी हेल्प से, अ, मैनिपुलेट किया जा सकता है। ठीक है, और दूसरा हम क्या कर सकते हैं, देखो सन ड्राइंग।
The seeds to kill the eggs and hidden stages of stored product pest. भाई देखो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है और कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता पूछा जाता है कि जितने भी बीज जो होते हैं या फिर हमारे जो भी स्टोर्ड प्रोडक्ट जो होते हैं हम उनको धूप में क्यों सिखाते हैं, ठीक है, उनको धूप क्यों दिखाते हैं। तो भाई देखो धूप दिखाने से, धूप दिखाने के पीछे जो सबसे बड़ा रीज़न है वो यही है कि आप डायरेक्ट सन के एक्सपोजर में उनको रखोगे तो क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा। टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो क्या होगा, उसके अंदर जो भी इंसेक्ट की स्टेज हो गया, तो एग होगा या एडल्ट होगा या फिर जो निम्फ होगा, अगर वहाँ पर मौजूद है तो हाई टेम्परेचर के कारण क्या हो सकता है, वो डिस्ट्रॉयड हो सकता है, ठीक है। इस वजह से क्या दिखाई जाती है भाई, स्टोर प्रोडक्ट को हम धूप में रखते हैं, ठीक है। दालों को या गेहूं या चावल या जो भी हमारे स्टोर प्रोडक्ट हैं उनको क्या रखना, धूप में हम किस लिए रखते हैं, ताकि उनके अंदर जो भी इंसेक्ट की स्टेज है उसको क्या किया जा सके, किल किया जा सके। इसके बाद देखो exposure of cotton seeds to sun heat in thin layer for two to three days. देखो क्या होता है कि जितने भी कॉटन के सीड जो होंगे उनको क्या किया जाता है, दो से तीन दिन तक लगातार क्या रखा जाता है, धूप के अंदर रखा जाता है। कब रखा जाता है भाई, अप्रैल से मई के महीने में। भाई ये एक चीज़ आपको इम्पोर्टेंट है क्योंकि आपसे कई बार ये महीने जो हैं कि डीप समर प्लाविंग कब की जाती है वो आपको याद में रखना है। वो क्या है, अप्रैल से मई महीने के अंदर ही किया जाएगा। अगर आपको ऑप्शन में जून जुलाई दिया जाए तो वो ऑप्शन क्या नहीं माना जाएगा, सही नहीं माना जाएगा। वो ऑप्शन सही इसलिए नहीं माना जाएगा क्योंकि जून जुलाई के अंदर क्या होता है कि भारत के कुछ हिस्सों में मानसून प्रवेश कर चुका होता है और उस समय क्या होता है, बादल छाए रहते हैं और बारिश होने की भी आशंका रहती है। जबकि अप्रैल और मई के जो महीने होते हैं उस समय क्या होता है कि मौसम बिल्कुल साफ होता है और टेम्परेचर जो होता है वो भी क्या होता है, लगभग 40 से 42 डिग्री के आसपास पाया जाता है। तो देखो क्या होगा कि कॉटन सीड को अगर धूप दिखाते हैं तो उससे क्या होगा, जो भी पिंक बॉलवर्म का लार्वी है, ठीक है, पिंक बॉलवर्म का लार्वी है या प्यूपा जो है उसको क्या किया जा सकता है भाई, वहां पर किल किया जा सकता है, ठीक है। देन इसके बाद में हम बात करते हैं और क्या कर सकते हैं भाई, treatment of sugar cane sets with heat energy units either as hot water और हॉट एयर ट्रीटमेंट। भाई देखो जो शुगर केन के सेट्स जो होते हैं, जब भी शुगर केन को ग्रो किया जाता है उससे पहले जो उसके छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, शुगर केन सेट्स बोलते हैं, उन शुगर केन सेट्स के अंदर क्या होता है भाई, उसको भी हम क्या कर सकते हैं, या तो हम उसको गर्म पानी से थोड़ा ट्रीट कर लें या फिर गर्म हवा से हम उसको क्या कर लें, ट्रीट कर दें, जिसकी वजह से क्या हो, जो उसके ऊपर स्केल इंसेक्ट जो लगे हुए हैं, स्केल इंसेक्ट क्या होता है भाई, एक तरीके का सकिंग इंसेक्ट पेस्ट जो होता है, ठीक है, वो उनको क्या किया जा सके, वहाँ से डिस्ट्रॉयड किया जा सके, ठीक है। देखो और सबसे नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है, जो बहुत कॉमन क्वेश्चन है और एग्जामिनर्स का सबसे फेवरेट भी है, वो है कि use of flame throwers against locust.
भाई देखिए ये जो क्वेश्चन है ये एग्जामिनर्स का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है और वो डायरेक्ट यही चीज़ पूछते हैं कि फ्लेम थ्रोवर्स का यूज़ किसके लिए किया जाता है, तो वो किया जाता है भाई लोकस्ट के लिए। ठीक है, अभी हाल ही के अंदर जो भारत के अंदर क्या हुआ था 2020-2021 के अंदर लोकस्ट का अटैक जब आया था तो लोकस्ट के अटैक को क्या किया, लोकस्ट के अटैक को कंट्रोल करने के लिए क्या करते हैं कि फ्लेम थ्रोवर्स जैसा कुछ एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें से क्या निकलती है भाई, आग की लपटें निकलती है, जिसके हेल्प से क्या कर सकते हैं, आगे बढ़ती हुई लोकस्ट को क्या किया जा सकता है, किल किया जा सकता। तो ये भी किसके अंदर आता है, ये आता है आपके फिजिकल मेथड के अंदर। और दूसरा है जो है ये भी काफ़ी फेमस क्वेश्चन है और एग्जामिनर इसको कई बार एग्जाम्स में पूछते हैं, वो है use of burning torch against hairy caterpillar. देखिए भाई हैरी कैटरपिलर जो है, हैरी कैटरपिलर के अगेंस्ट क्या किया जाता है, बर्निंग टॉर्च। देखो बर्निंग टॉर्च भी क्या होता है, एक तरीके का ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है या इक्विपमेंट होता है जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, जो आगे बढ़ते हैं। हैरी कैटरपिलर क्या होता है, एक फील्ड से फीडिंग करने के बाद में दूसरे फील्ड में अगर जाएगा तो कैसे जाता है, ग्रुप के अंदर जाता है। ठीक है, पूरा का पूरा उनका ग्रुप ही क्या होता है, एक फील्ड से दूसरे फील्ड के अंदर ट्रांसफर हो जाता है। तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम किसका यूज़ में लेते हैं भाई, उसको मैनेज करने के लिए किसका यूज़ में लेते हैं, वो है बर्निंग टॉर्च। ठीक है, और हम क्या कर सकते हैं, cold storage of fruit and vegetable at one to two degree centigrade low lethal temperature. देखो भाई क्या होता है कि फ्रूट्स और वेजिटेबल को ज़्यादा लंबे टाइम तक अगर हमको सर्वाइव करवाना है या उनको प्रिजर्व रखना है तो हम क्या करते हैं, उनको डीप फ्रीजर में रखते हैं, जहाँ पर टेम्परेचर कितना होता है, लगभग एक से दो डिग्री सेंटीग्रेड होता है। देखो एक से दो डिग्री सेंटीग्रेड पर जित ये जो लो टेम्परेचर है यहाँ पर इंसेक्ट की कोई भी पॉपुलेशन क्या नहीं कर सकती, ग्रो नहीं कर सकती। वो क्यों नहीं कर सकती, क्योंकि इतने कम टेम्परेचर पर इंसेक्ट के मेटाबॉलिक रेट्स जो होते हैं बिल्कुल बंद हो जाती हैं। ठीक है, और क्या नहीं कर सकता इंसेक्ट वहाँ पर सर्वाइव नहीं कर सकता, वहाँ पर ग्रो नहीं कर सकता। देन इसके बाद में है फिफ्थ जो है कोल्ड स्टोरेज ऑफ पोटेटोज। भाई देखो जो पोटेटोज जो होते हैं यानी जो आलू जो होते हैं उनको किस में रखा जाता है, कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है। वो कोल्ड स्टोरेज को किससे प्रिवेंट करने के लिए रखा जाता है, पोटेटो ट्यूबर मोथ को। ठीक है, अगर हम पोटेटोज को क्या रखेंगे, कोल्ड स्टोरेज में रखेंगे तो वहां पर किसका अटैक नहीं आएगा भाई, पोटेटो ट्यूबर मोथ का अटैक नहीं आता है। ठीक है, आई बात यहाँ तक समझ में। देन उसके बाद में देखो फिर है मैनिपुलेशन ऑफ मॉइस्चर। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि फिजिकल फैक्टर्स कौन-कौन से होते हैं। फिजिकल फैक्टर्स के अंदर देखो एक तो आता है हमारे पास में टेम्परेचर आता है, लाइट आती है, मॉइस्चर आता है, ठीक है, ह्यूमिडिटी आती है, विंड वेलोसिटी आती है, ये सारे के सारी चीज़ें किस में आती है, फिजिकल फैक्टर में। अब हम क्या करते हैं कि मॉइस्चर लेवल जो है, मॉइस्चर लेवल पे अगर हम क्या कर दें, मैनिपुलेशन कर दें, वो किस तरीके से कर सकते हैं, alternating alter, alternating drying and wetting of rice field to manage rice brown plant hopper. भाई देखो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि राइस का जो फील्ड है, राइस के फील्ड में से पानी को निकाल देना और फिर से पानी को भरना या टाइमली क्या करना, जो पानी को बाहर निकालने और रखने की जो इसमें सीक्वेंस है वो किसमें हेल्पफुल होता है, ब्राउन प्लांट हॉपर जो है उसके पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए क्या होता है भाई, हेल्पफुल होता है, ठीक है। और दूसरा है drying of seeds below ten percent moisture level affect insect pest population और राइस वीविल और पल्स बीटल। देखो होता क्या है कि जो भी आ, हम सीड, हमारे जो सीड्स होते हैं उन सीड के अंदर क्या करना चाहिए, जो मॉइस्चर कंटेंट जो होना चाहिए वो लगभग कितना होना चाहिए, दस परसेंट से कम होना चाहिए, ताकि क्या ना हो वहाँ पर किसी भी तरह का फंगस या इंसेक्ट का अटैक ना देखा जाए, ठीक है। देन उसके बाद में है यूज ऑफ इरेडिएशन। भाई देखो यूज ऑफ इरेडिएशन के अंदर क्या होता है, कुछ गामा रेज, गामा इरेडिएशन जो होता है किससे होता है, कोबाल्ट सिक्सटी। ये आपको कई बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है भाई, कोबाल्ट सिक्सटी, ठीक है। कोबाल्ट सिक्सटी जो होता है सबसे पहले यूज में लिया गया था, किसमें यूज में लिया गया था ये, ईएफ निपलिंग ने। देखो ईएफ निपलिंग क्या है, एक साइंटिस्ट का नेम है जिसने क्या किया था, सबसे पहले इरेडिएशन का यूज लिया था। इरेडिएशन में क्या होता है कि कुछ ऐसे विकिरणों का, यानी कुछ ऐसी रेज का यूज करना, रेडियो एक्टिव रेज का यूज करके क्या करना, इंसेक्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करना। वो किस तरह से कंट्रोल होता है, देखो gamma irradiation from cobalt sixty is use to sterilise the insects. देखो भाई इन किरणों का यूज करके क्या किया जा सकता है, इंसेक्ट को स्टेरिलाइज किया जा सकता है, या उसके मतलब जो भी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उनको क्या किया जा सकता है, डिस्ट्रॉयड किया जा सकता है। अगर किसी भी इंसेक्ट के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन अगर डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं तो वो क्या नहीं कर सकता, फिर रिप्रोडक् रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएगा, और रिप्रोडक्शन अगर नहीं कर पाएगा तो क्या नहीं होगा, वो इंसेक्ट की पॉपुलेशन को आगे नहीं बढ़ा पाएगा, जिसकी हेल्प से भी क्या किया जा सकता है, उनको ईजिली कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। तो देखो sterilise the insects in laboratory. Cattle screw worm Cochliomyia omnivorax, भाई ये एग्जाम्पल आपको बहुत बार पूछा जाता है कि सबसे पहले जो इंसेक्ट स्टेरलाइज किया गया था वो कौन सा इंसेक्ट था और किसने किया था और कब किया था, ठीक है। तो देखो ये सबसे पहले किया गया था 1952 के अंदर, ठीक है। ईएफ निपलिंग ने किया था, कोक्लेमिया ओमनीवोरेक्स था, स्टेरलाइज द इंसेक्ट, ठीक है। क्या किया था, इंसेक्ट का स्टेरिलाइजेशन किया था, और किसके हेल्प से किया था भाई, कोबाल्ट सिक्सटी की हेल्प से किया था। तो आई बात यहाँ तक समझ में। देन इसके बाद में हम आगे चलते हैं, फिर आता हमारा क्या, मैकेनिकल कंट्रोल। देखो मैकेनिकल कंट्रोल के अंदर क्या होता है कि जो ह्यूमन फोर्सेज होती हैं उनका यूज में करके क्या कर क्या किया जाता है, इंसेक्ट पेस्ट की पॉपुलेशन को मैनेज किया जाता है। तो देखो वो कौन कौन से होते हैं, मैकेनिकल कंट्रोल क्या होता है? द रिडक्शन और suppression of insect population by means of manual device और mechanics is referred as mechanical control. जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इंसेक्ट की पॉपुलेशन को कम करना या उसको कंट्रोल या मैनेज करना किसकी हेल्प से, मैन व्हीकल या किसी मैनुअल डिवाइस की हेल्प से क्या करना, उसको कंट्रोल करने की जो प्रोसेस है वो क्या कहलाती है भाई, मैकेनिकल कंट्रोल कहलाती है। ठीक है, अब देखो मैकेनिकल कंट्रोल के अंदर कौन-कौन से पार्ट आते हैं। हम कभी-कभी आपने पढ़ा होगा या आपने सुना होगा कि hand collection and destruction of larvae या एग्स। तो क्या होता है देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं मैनुअल फोर्सेस कौन-कौन से होती है, कि हम हाथ से कौन-कौन से काम कर सकते हैं। तो देखो the egg masses of rice stem borer, Spodoptera, red hairy caterpillar can be picked up and destroyed. हम क्या क्या कर सकते हैं कि भाई जो स्टेम बोरर होते हैं, रेड हैरी कैटरपिलर होते हैं या स्पोडोप्टेरा जो होता है उसके जो अंडे हैं या उनके जो एग्स होते हैं, हम क्या कर सकते हैं उनको हाथ से कलेक्ट करके डिस्ट्रॉयड कर सकते हैं, पहली बात। देन दूसरी स्टेज क्या होती है, collection and destruction of fallen infested fruit against the fruit flies and fruit borers. क्या होता है कि अगर जो भी फ्रूट्स हैं वो क्या हो रहे हैं, अगर किसी बोरर से या फ्रूट फ्लाई से इन्फेक्टेड हैं और नीचे गिर चुके हैं, उनको भी क्या कर सकते हैं हम इकट्ठा करके डिस्ट्रॉयड किया जा सकता है, ताकि क्या कर सके उनको हम उनसे उनके अंदर जो इंसेक्ट का अटैक है उसको आगे बढ़ने से रोक सकें। दूसरा और क्या किया जा सकता है, manual removal of pink bollworm attacked rosette flowers whether dropping terminal infested spotted bollworm. देखो बॉलवर्म जो होते हैं या कॉटन के अंदर जो बॉलवर्म लगते हैं, जैसे पिंक बॉलवर्म हो गया, स्पॉटेड बॉलवर्म हो गया, अमेरिकन बॉलवर्म हो गया, ये तीन तरह के बॉलवर्म जो हैं कॉटन के अंदर पाए जाते हैं। उनसे इन्फेक्टेड बॉल्स जो अगर नीचे गिर चुकी हैं या प्लांट्स पर हैं, हमको दिखाई दे रही हैं, तो उनको भी क्या कर सकते हैं हम हाथ से हटाकर डिस्ट्रॉयड कर सकते हैं। भाई ये एग्जाम्पल जो है ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो है क्या बता रहे हैं आपको, ये बताते हैं कि मैकेनिकल कंट्रोल के अंदर कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस जो है इंक्लूड की जाती है। देन इसके बाद में है pruning and destruction of infested shoot and flower parts. देखो एक हम ये भी कर सकते हैं कि अगर हमको प्लांट के ऊपर क्या दिखाई दे रहा है, इंसेक्ट का अटैक दिखाई दे रहा है किसी पर्टिकुलर ट्विग पर या किसी पर्टिकुलर स्टेम पे, तो हम क्या कर सकते हैं उसको कट करके डिस्ट्रॉइड कर सकते हैं ताकि वो उस इंसेक्ट का अटैक क्या ना हो, आगे ना बढ़े। पहली चीज। देखो दूसरी बात क्या है, effective in checking the manipulation of scale mealybug और एफिड। भाई ऐसा करने से क्या होगा कि स्केल इंसेक्ट जो होते हैं, मिलीबग जो होते हैं और एफिड जो होते हैं, उनको क्या किया जा सकता है, इजीली कंट्रोल किया जा सकता है।
देखो और सबसे नेक्स्ट जो है ये भी आपसे बहुत बार एग्जाम में पूछा जा सकता है, पूछा जाता है कि passing ropes across rice field to dislodge case worm over the standing water which is drain out. भाई देखो ये बहुत फेमस क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जाता है कि जो राइस की क्रॉप जो होती है उसके ऊपर हम क्या फेरते हैं, रस्सी फेरते हैं एक, ठीक है, रस्सी चलाते हैं। वो रस्सी क्यों चलाई जाती है, ताकि क्या किया जा सके, जो राइस का केसवर्म जो होता है, ठीक है, जो राइस का केसवर्म जो होता है उसको क्या किया जा सके, वहाँ से डिस्लोज किया जा सके या वहाँ से उसको हटा करके नीचे गिरा दिया जाए ताकि वो क्या ना हो, उसका जो अटैक है वो और ज़्यादा ना बढ़े। तो एक बहुत फेमस क्वेश्चन आता है यहाँ से कि राइस के फील्ड के ऊपर रस्सी किसके कंट्रोल के लिए चलाई जाती है, ठीक है, तो वो किसके कंट्रोल के लिए चलाई जाएगी भाई, राइस केसवर्म के लिए चलाई जाएगी। देन है हुकिंग। देखो क्या होता है कि जो भी राइनोसोरस बीटल जो होता है, भाई देखो राइनोसोरस बीटल जो होता है वो किसमें पाया जाता है, कोकोनट में पाया जाता है, ठीक है। कोकोनट के अंदर ये किसका पेस्ट है, कोकोनट का पेस्ट है। और क्या करते हैं, इसके जो एडल्ट होता है उसको क्या किया जाता है, या जो उसका एडल्ट को पकड़ने के लिए क्या किया जाता है, उस प्लांट के तने के अंदर एक लोहे का तार डाला जाता है। उस लोहे के तार में क्या होता है, आगे की तरफ एक हुक होता है, ठीक है। उस हुक को उस इंसेक्ट में फंसा करके बाहर खींच लिया जाता है और उसकी स्टेज को क्या कर दिया जाता है, डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। तो ये सारे की सारी प्रैक्टिसेस हैं वो किस में इंक्लूड हो जाएंगी भाई, मैकेनिकल मेथड के अंदर इंक्लूड हो जाती हैं। देन इसके बाद में जो नेक्स्ट है, मैकेनिकल फोर्सेस कौन कौन सी होती है भाई, एक तो आता है आपके पास में एंटोलेटर आता है, ठीक है, और दूसरा हम क्या कर सकते हैं, मैकेनिकल ट्रैप्स, भाई जो जिससे हम चूहे पकड़ते हैं, चूहे पकड़ने का जो हमारे पास में ट्रैप होता है वो भी किस में आता है, मैकेनिकल के अंदर आता है। फिर आता है स्क्रू क्रो। देखो क्या होता है, अगर हमारे फील्ड के अंदर बर्ड्स का अटैक ज़्यादा आ रहा है, हार्वेस्टिंग स्टेज पर क्या होता है कि कुछ बर्ड्स जैसे पैरट हैं, ठीक है, कबूतर हैं, इनका अटैक भी बढ़ जाता है, तो हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पर एक नकली का या एक कौवा जो है उसको मार करके अगर फील्ड में लटकाया जाए तो उसकी हेल्प से क्या नहीं होता है, जो अदर बर्ड्स हैं उनका आना क्या होता है, कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद में है use of sting slot, drumming, use of insect collection net. भाई क्या होता है कि कुछ कुछ जैसे बर्ड्स जो होते हैं या फिर दूसरे नॉन इंसेक्ट पेस्ट के हम बात करें जैसे कि ब्लू बुल्स। देखो ब्लू बुल्स को नॉर्मल जो हिंदी भाषा है, हिंदी भाषा के अंदर उनको बोला जाता है नील गाय, ठीक है। तो वो भी क्या है, एक तरीके का पेस्ट है। और इसके साथ साथ कभी कभी क्या होता है, खरगोश और गिलहरियों का अटैक भी क्या होता है, बढ़ जाता है। इस वजह से क्या किया जाता है, वहाँ पे ड्रमिंग की जाती है। ड्रमिंग का मतलब होता है कि किसी भी धातु के किसी पात्र को जोर जोर से बजाना, ठीक है।
फिर क्या किया जा सकता है, प्रिवेंशन ऑफ बैरियर्स, ठीक है, व्रैपिंग की जा सकती है, जो भी फ्रूट्स है डेवलप हो रहे हैं फ्रूट्स है उनको क्या किया जा सकता है, ढका जा सकता है कपड़े की हेल्प से या छोटे नेट की हेल्प से ढका जा सकता है। बैंडिंग की जा सकती है। देखो बैंडिंग क्यों करते हैं ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि मैंगो के अंदर बैंडिंग किसकी हेल्प, किसको रोकने के लिए की जाती है, तो भाई इसलिए रोकने के लिए मैंगो मिली बग जो होता है, ठीक है, मैंगो मिली बग को ऊपर चढ़ने से रोकने के लिए क्या, क्या की जाती है, बैंडिंग की जाती है। और बैंडिंग किस में करते हैं, मैंगो ट्री के अंदर, ठीक है, मैंगो ट्री में क्या की जाती है, बैंडिंग की जाती है, ठीक है। देन इसके बाद में क्या किया जा सकता है, ट्रैप कौन कौन से होते हैं भाई, लाइट ट्रैप जो होता है, देखो लाइट ट्रैप क्या कर, जो नॉक्टर्नल इंसेक्ट्स जो होते हैं उनको पकड़ने के लिए हम कौन सा ट्रैप यूज में लेते हैं, लाइट ट्रैप यूज में लेते हैं। देन स्टिकी ट्रैप, भाई देखो स्टिकी ट्रैप में क्या होता है, जितने भी एफिड होते हैं, वाइट फ्लाई होते हैं, थ्रिप्स होते हैं, उनको पकड़ने के लिए हम कौन सा ट्रैप काम में लेते हैं, स्टिकी ट्रैप काम में लेते हैं। और स्टिकी ट्रैप जो होते हैं भाई दो तरीके के होते हैं। स्टिकी ट्रैप क्या होते हैं, दो तरीके के होते हैं, येलो ट्रैप होता है और होता है ब्लू, ठीक है। देखो भाई ब्लू स्टिकी ट्रैप जो होता है वो किसको पकड़ने के लिए काम में लिया जाता है, वो काम में लेते हैं थ्रिप्स को। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपसे पूछा जाता है कि ब्लू स्टिकी ट्रैप किसको पकड़ने के लिए काम में लेता है, थ्रिप्स को, जबकि येलो जो है वो लेते हैं हम एफिड, वाइट फ्लाई, ठीक है, एफिड, वाइट फ्लाई और मिलीबग, ठीक है। देन इसके बाद में है बैट ट्रैप। देखिए देखिए बैट ट्रैप क्या होता है, ये ऐसे इंसेक्ट्स के लिए किया जाता है जो क्या करते हैं, पहले किसी फ्रूट को थोड़ा सा कट करके देखते हैं, अगर वो सूटेबल होगा तो ही फिर उसको आगे डैमेज करना शुरू करते हैं। और ये जो बैट ट्रैप है भाई चूहों के कंट्रोल के लिए भी यूज़ में लिया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि सबसे पहले तो नॉर्मल खाना जो है उसको कम मात्रा में रखा जाता है ताकि चूहे उसको खाएं और फिर खाने के लिए बार-बार वहाँ आएं, और उसको फिर क्या कर दिया जाता है, अचानक से पॉइजनस बेट से रिप्लेस कर दिया जाता है ताकि उसको खाने के बाद में क्या हो जाए, रोडेंट्स सारे के सारे मर जाएं, ठीक है। देन है फिश मिल ट्रैप। देखो फिश मिल ट्रैप का कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि फिश मिल ट्रैप किसके यूज़ के लिए लिया जाता है, तो वो यूज़ में लेता है भाई शूट फ्लाई को पकड़ने के लिए। देन है पिटफॉल ट्रैप, देन है फेरेमोन ट्रैप। फेरेमोन ट्रैप में देखो कौन से इंसेक्ट पकड़ में आते हैं, मेल्स जो होते हैं, मेल इंसेक्ट जो होते हैं वो पकड़ में आते हैं। फिर है प्रोप ट्रैप। भाई प्रोप ट्रैप जो होता है वो स्टोर ग्रेन पेस्ट जो होते हैं वहाँ पर उनको पकड़ने के लिए यूज़ में लिया जाता है, जैसे कि राइस वीविल हो गया, ट्राइबोलियम कास्टेनम हो गया, राइजोपर्थर डोमिनिकाना हो गया। इस तरीके के जो इंसेक्ट हैं उनको पकड़ने के लिए क्या लेते हैं, प्रोप ट्रैप काम में लेते हैं। तो देखिए ये ट्रैप जो हैं सभी के सभी किस में आते हैं भाई, ये आते हैं आपके मैकेनिकल कंट्रोल के अंदर। ट्रैप जो होते हैं वो किस में आते हैं, मैकेनिकल कंट्रोल के अंदर आते हैं। और इसी के साथ जो हमारी आज ही क्लास है IPM का जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है जिसके अंदर हमने कुछ उसके इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स जो पढ़े हैं, ठीक है, और उनसे रिलेटेड जो भी एग्जाम्पल्स हमने पढ़े हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आज ही क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you all of you.